Hello all, my name is Krish Naik and welcome to Krish Naik Hindi YouTube channel. So guys, हम लोग अपना NLP playlist series continue करने वाले हैं। मैंने ऑलरेडी तीन से चार वीडियो डाल दिया है वहाँ पे, टोकनाइजेशन, लेमेटाइजेशन, ये सारी चीज़ों के बारे में बता दिया है। बट uh, uh, आगे वाले वीडियोस आने में थोड़ा देरी हो गया था क्योंकि बहुत सारे काम होते हैं। उसके अलावा मेरा मेन चैनल जो है वहाँ भी वीडियोस डालना होता है। तो बहुत सारे बच्चे लोग बहुत ही रिक्वेस्ट कर रहे थे, क्रिश क्रिश सर प्लीज़ ये Playlist कंप्लीट कर लीजिएगा। आ, तो यस, मैंने वो अब स्ट्रैटेजी फॉलो कर रहा हूँ कि एटलीस्ट मैं ना ये सारा Playlist कंप्लीट कर लूँ आप सबके लिए। आ, तो ये NLP playlist में हम लोग बहुत सारे अमेजिंग चीज़ें पढ़ने वाले हैं। उसके बाद ये सारे NLP playlist जुड़ने वाले हैं जनरेटिव एआई Playlist के साथ, क्योंकि इनका कंटिन्यूएशन ही होगा। और मेरे हिसाब से अभी के टाइम में NLP काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग, क्योंकि जनरेटिव एआई की बात करें, एलएलएम एप्लीकेशन के बारे में बात करें, तो बहुत ही अमेजिंग डेवलपमेंट हो रहा है। ठीक है, uh, कैसे हम ये सीरीज़ कंटिन्यू करेंगे, मैं पूरा बेसिक स्क्रैच से आपको वेक्टर्स के बारे में समझाऊंगा, आपको टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग के बारे में समझाऊंगा, क्या क्या टेक्निक्स होता है उसमें, उसके अलावा प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशंस कैसे कर सकते हैं, word to vec, word embeddings क्या होता है, ऐसे ऐसे बहुत सारे वीडियोस आने वाले हैं गोइंग फॉरवर्ड। उसके बाद हम लोग इसको डीप लर्निंग NLP के साथ कनेक्ट कर देंगे। ठीक है, तो आ, बस इतना ही कोशिश करिएगा कि मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, क्योंकि आ, हिंदी चैनल आ, हिंदी मीडियम लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैंने अभी तक Python, machine learning और Stats Playlist ही अपलोड किया है। डीप लर्निंग भी मैंने चार पांच वीडियो ही अपलोड किए हैं, उसके बाद मुझे कंटिन्यू करना है। अब मैं फोकस करना चाहता हूँ कि मैं हिंदी Playlist में भी ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोज़ अपलोड करूँ। ये सारे चीज़ आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, तो प्लीज़ मेक श्योर करिए आप लाइक करते रहिएगा, शेयर करते रहिएगा और कमेंट सेक्शन तो भरते ही रहिएगा अच्छे अच्छे कमेंट्स के साथ। आ, तो चलिए शुरू करते हैं। मैं अपना स्क्रीन शेयर कर देता हूँ। आ, मैं मेक श्योर करता हूँ कि मैं मेरा चेहरा हिडन रखता हूँ, क्योंकि यहाँ पे मैं बहुत सारे एग्जाम्पल्स के साथ लिखना चाहता हूँ, तो मैं ये नहीं चाहता कि कोई चीज़ यहाँ पे हिडन हो, मेरे चेहरे से छुप जाए। ठीक है, ये फीडबैक मुझे अपने मेन चैनल से स्पेसिफिकली मिला है। तो हम लोग अब कंटिन्यू करने वाले हैं। अब हम लोग बात करने वाले हैं टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग के बारे में। अब टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग के फर्दर क्या होता है, ठीक है, देखिए टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग में क्या क्या चीज़ आता है, जैसे हो गया आपका स्टेमिंग, लेमेटाइजेशन, ये सारा चीज़। अगर मेरे को आ, मेरे वर्ड्स हैं उनको लोअर केस करना है तो वो एक टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग बेसिकली होता है। But most of the NLP use cases, अगर मैं machine learning की बात करूं तो क्या होता है, एक एक यूज केसेस संभलते हैं, आ, उसका नाम है सेंटिमेंट एनालिसिस। लेट से हम लोग ये यूज केस कंसिडर करते हैं। अब यहाँ पे मेरा डेटा है, लेट से कि ये सेंटेंस वन बोला है कि द फूड इज गुड, तो आउटपुट इज इक्वल टू वन, मतलब ये एक पॉजिटिव फीडबैक है। ठीक है, द फूड इज बैड, तो यहाँ का आउटपुट है जीरो, इसका मतलब ये नेगेटिव फीडबैक है। और थर्ड वाला सेंटेंस में मैं अगर देखूँ तो यहाँ पे लिखा हुआ है पिज्ज़ा इज अमेजिंग, तो यहाँ पे भी आप देख पा रहे हैं कि ये वन है, इसका मतलब uh, ये भी एक पॉजिटिव सेंटिमेंट एनालिसिस है। ठीक है, uh, मतलब पॉजिटिव सेंटिमेंट्स है। अब ये मेरा डेटा होता है। ठीक है, अब मैं ये डेटा का, ये टेक्स्ट वाले डेटा पे फोकस करिएगा, ठीक है, ये टेक्स्ट वाला डेटा जहां पे मैं लिखा हूं द फूड इज गुड, ठीक है। अब ये फूड इज गुड बोलने के लिए as a we human being, अगर हम लोग इसको समझना चाहते हैं ये सेंटेंस को, तो ये तो काफ़ी ज़्यादा ईजी होगा, है ना, क्योंकि द फूड इज गुड हम लोग ऑलरेडी ट्रेंड है, हमको इंग्लिश लैंग्वेज आता है, तो ऑब्वियसली हम लोग इजीली बोल सकते हैं ठीक है भाई ये फूड इज गुड बता रहा है, मतलब फूड अच्छा है, इसमें आपको ये बता रहा है, तो ऑब्वियसली इसका मतलब पॉजिटिव सेंटिमेंट ही होगा, ठीक है। बट एक मशीन को कैसे आप समझ पाएंगे, कि समझा पाएंगे, सॉरी, एक एल्गोरिथम को कैसे समझा पाएंगे, राइट, वो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि एल्गोरिथम अनलेस एंड अनटिल ये डेटा सेट में ट्रेंड ना हो, राइट, तो तब तक ले एल्गोरिथम नहीं समझ पाएगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज, क्या हम एल्गोरिथम को डायरेक्टली टेक्स्ट डेटा से समझा पाएंगे? ये वाला टेक्स्ट डेटा से द फूड इज गुड, उससे क्या हम लोग समझा पाएंगे? ठीक है, वो भी हम लोग नहीं कर पाएंगे, right, it is not possible, right. The food is good जब हम लोग बोलते हैं तभी भी ये एल्गोरिथम बेसिकली इस डायरेक्टली टेक्स्ट को नहीं समझ पाएगा। तो इसके लिए हम लोग क्या-क्या प्रोसेस करते हैं, ये टेक्स्ट डेटा को एक न्यूमेरिकल नंबर में कैसे कन्वर्ट करते हैं, हम ये न्यूमेरिकल नंबर को भी बोलते हैं वेक्टर्स, ठीक है। इसको हम लोग स्पेसिफिकली वेक्टर्स में कन्वर्ट करेंगे, फिर ही ये वेक्टर्स वो algorithms को समझ में आएगा। एमएल machine learning algorithms हुआ या डीप लर्निंग algorithms हुआ, तभी उसको समझ में आएगा। डायरेक्टली टेक्स्ट तो machine learning एल्गोरिथम को नहीं समझ में आता है। तो इसीलिए जब भी हम लोग बात करते हैं, ठीक है, तो यहां पे मैं स्टेप बाय स्टेप लेता हूं कि कैसे ये सारे प्रोजेक्ट्स को हम लोग सॉल्व करते हैं। इनिशियली आपके पास डेटा सेट होगा, ठीक है। अब ये हमारा हो गया फर्स्ट स्टेप, ठीक है। अब सेकेंड स्टेप में क्या होता है कि ये डेटा सेट को हम टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग स्टेप में भेजते हैं, ठीक है। ये इनिशियल वाला स्टेप होता है और most of the NLP use cases में हम लोग यही चीज यूज होते हैं, यही यूज, चीज यूज करते हैं। तो यहां पे आप देखिए ये जो सेकंड वाला है ये basically text pre processing step है, ठीक है। अब ये टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग में हम लोग क्या करते हैं, देखिए यहां पे हम लोग थोड़े स्टेप्स परफॉर्म करते हैं, जैसे हो गया टोकनाइजेशन। एक एग्जांपल मैं देता हूं, टोकनाइजेशन। टोकनाइजेशन मतलब क्या है, लेट्स से कि मेरा डेटा सेट पूरा का पूरा पैराग्राफ में, तो पैराग्राफ को मैं सेंटेंस में कन्वर्ट करूंगा। अगर मेरे पास सेंटेंस है तो सेंटेंस को वर्ड्स में कन्वर्ट करूंगा। तो टोकनाइजेशन उस स्पेसिफिक प्रोसेस को बोलते हैं। और टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग में क्या-क्या स्टेप होता है, जैसे हमारा हो गया lower case of the words, ठीक है, लोअर केस द वर्ड्स, ठीक है। अब देखिए यहां पे थोड़े वर्ड्स कैपिटल भी हो सकते हैं, इसको हम लोग को छोटा करना पड़ेगा, नहीं तो रिपीटेड वर्ड्स हो जाएगा, राइट। कैपिटल द भी हो सकता है, छोटा द भी हो सकता है, दोनों तो सेम वर्ड है, बट सिंस ये कैपिटल है और दूसरा वाला लोअर केस है, ऐसा लोअर केस ऐसा द लिखा हुआ है, बट ये दोनों वर्ड तो सेम ही है। तो हमेशा ये स्ट्रैटेजी हम लोग को टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग में फॉलो करना पड़ता है कि हम लोग उसको लोअर केस करें, ठीक है। और थर्ड चीज, कोई भी रेगुलर एक्सप्रेशन भी अप्लाई करना है हम लोग को, ठीक है। लेट्स से कि मेरे पास एक कोई खराब वर्ड्स आ गए या कोई स्पेशल कैरेक्टर्स आ गए जहाँ पे वो उसका मीनिंग ही नहीं है स्पेशल कैरेक्टर्स का, हमको उसको रिमूव करना है, तो हम लोग रेगुलर एक्सप्रेशन से उसको निकाल सकते हैं। तो वो स्पेसिफिक चीजें हम लोग टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग में करते हैं, ठीक है। अब टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग ये फेज वन हो गया। एक और टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग होता है जिसको मैं थर्ड स्टेप बोलूंगा, और यहां भी हम लोग इसको करते हैं टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग, और इसको मैं बोल दूंगा पार्ट टू, ठीक है। तो ये मेरा थर्ड स्टेप हो गया, ठीक है। अब यहां पे हम लोग क्या-क्या करते हैं, हम लोग ने ऑलरेडी अपने Playlist में ये तीन टर्म के बारे में सुना होगा। एक होता है स्टेमिंग, ठीक है। अब स्टेमिंग मतलब क्या है कि हमारे पास एक वर्ड है, लेट्स से कि ऐसे टाइप के वर्ड गोइंग। अब गोइंग का स्टेमिंग हम लोग बेसिकली गो निकाल सकते हैं क्योंकि ये दोनों वर्ड ऑलमोस्ट सेम है, राइट। किस केस के लिए? ये सेंटिमेंट यूज केस के लिए, सेंटिमेंट एनालिसिस यूज केस के लिए ना हम लोगों को पूरा का पूरा वर्ड नहीं चाहिए होता है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, इस वर्ड को स्टेम की तरह से कट कर सकते हैं, गो को यूज कर सकते हैं जो उसका बेस फॉर्म होगा, राइट, या बेस रूट वाला वर्ड होगा, जो ऊपर वाला वर्ड होगा। रूट वाला वर्ड तो कट कर दे रहे हैं जो भी कॉमन वर्ड होता है, ठीक है। तो उसको हम लोग स्पेसिफिकली स्टेमिंग बोलते हैं। अब स्टेमिंग के बारे में मैं ऑलरेडी एक डिटेल्ड वीडियो ऑलरेडी ये Playlist में बना दिया हूं, आप डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं। दूसरा स्टेप जो होता है जिसको हम लोग बोलते हैं लेमेटाइजेशन, ठीक है। ये भी एक स्टेमिंग जैसा ही काम करता है, but at the end of the day हमको एक विदाउट स्पेलिंग एरर्स वाला रूट फॉर्म हम लोग को मिल जाता है, ठीक है। एक और प्रोसेसिंग जो हम लोग स्पेसिफिकली करते हैं उसको हम लोग बोलते हैं स्टॉप वर्ड्स। अब स्टॉप वर्ड्स क्या है, देखिए अब जब भी हम लोग बात करें इस सेंटिमेंट एनालिसिस के यूज केसेस के बारे में, आप देख पाएंगे कि ना यहां पे ना अलग-अलग टाइप के वर्ड्स होते हैं, जैसे इज हो गया, द हो गया, ऑफ हो गया, इन हो गया, ए हो गया। अब ये सारे वर्ड जो है, जैसे ये वर्ड हो गया, ये वर्ड हो गया, ये इतने इंपॉर्टेंट वर्ड्स नहीं है, राइट, और सेंटिमेंट एनालिसिस के लिए। तो हम लोग क्या कर सकते हैं ना, अगर हम लोगों को अपने नंबर ऑफ यूनिक वर्ड्स भी कम करना है तो ये स्टॉप वर्ड्स के थ्रू ये सारे वर्ड्स को भी हम रिड्यूस कर सकते हैं। तो इन शॉर्ट ऐसे वर्ड्स जैसे हम लोग यहां पे देख रहे हैं, the, is, of, he, she, ऐसे सारे वर्ड्स है ना स्टॉप वर्ड्स में माना जाता है, और इन वर्ड्स को हम लोग स्पेसिफिकली निकाल सकते हैं for solving this particular use cases. अब यहां पे आप जितने भी स्टेप्स देख रहे हैं ये होता है text pre processing steps, right. But हम लोगों को यहां नहीं रुकना है, जैसे क्योंकि हम, मैंने जैसे बताया था हमारा मेन एम ये है कि हमको मेक श्योर करना है कि ये वर्ड्स को ऐसा न्यूमेरिकल फॉर्मेट में चेंज करें so that machine learning algorithms उसको समझ पाए, क्योंकि machine learning algorithms में बहुत सारे मैथमेटिक्स यूज होते हैं बिहाइंड द सीन, राइट। तो ऑब्वियसली कोई भी मैथमेटिकल इक्वेशन वर्ड्स के लिए नहीं बनता है, यूजुअली फॉर नंबर्स बनता है। तो जो हमारा मेन स्टेप है, how do we convert this text into numbers, और इस नंबर्स को हम लोग वेक्टर्स भी बोलते हैं, ठीक है। और ये वेक्टर्स के थ्रू एक बार हम लोग कन्वर्ट कर देते हैं तब हम लोग इसमें कोई भी machine learning algorithms use कर पाएंगे। तो ये वाला जो नेक्स्ट स्टेप होता है on solving this problem statement, इसको हम लोग टेक्स्ट टू वेक्टर्स में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है, after doing all the pre processing. अब टेक्स्ट टू वेक्टर्स में कन्वर्ट करने के लिए ये मेरा फोर्थ स्टेप होगा। तो यहां पे हम लोग कौन-कौन सा टेक्निक यूज करेंगे। तो फर्स्ट टेक्निक जो होता है उसको हम लोग बोलते हैं वन हॉट एनकोडर, ठीक है। तो ये वाला टेक्निक भी हम लोग डिटेल ही समझेंगे आने वाले वीडियो में, बट मैं यहां पे सारा टेक्निक लिस्ट डाउन करना चाहता हूं क्योंकि वो सारे वीडियोस इन सारे टेक्निक्स के ऊपर बनेंगे with practical implementation. Second technique जो होता है जिसको हम लोग बोलते हैं, बहुत ही कॉमन टेक्निक है और उसको हम लोग बोलते हैं बैग ऑफ वर्ड्स, और इसको हम लोग बोलते हैं bow, ठीक है। Bag of words is another technique जहां पे हम लोग टेक्स्ट लेते हैं और उसको वेक्टर्स में कन्वर्ट करते हैं। थर्ड टेक्निक जो पिछले वाले से या बैग ऑफ वर्ड्स या वन हॉट एनकोडर से काफी ज्यादा एफिशिएंट है, उसको हम लोग बोलते हैं tfidf। tfidf मतलब term frequency and inverse document frequency. उसके बाद जो फोर्थ वाला टेक्निक है उसको हम लोग बोलते हैं वर्ड टू वेक, ठीक है, वर्ड टू वेक। और यहीं पे हम लोग बात करेंगे वर्ड एम्बेडिंग्स के बारे में भी, और ये एक एडवांस टेक्निक है, यूजुअली ये डीप लर्निंग का टेक्निक है, बट मैं आपको मीनिंग समझाऊंगा with respect to practical implementation. जो फिफ्थ टेक्निक है इसको हम लोग बोलते हैं एवरेज वर्ड टू वेक। अगर आप ये सारा चीज समझ गए तब डीप लर्निंग में आप इजीली घुस सकते हैं और बाकी जो एडवांस टेक्निक है वर्ड एम्बेडिंग्स के वो सारे चीजें आप आराम से समझ सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग क्या करने वाले हैं आने वाले सीरीज ऑफ वीडियोस में, ये सारे के सारे एम्बेडिंग टेक्निक्स या all the techniques to convert a text into vectors उसके बारे में समझेंगे, और उसके अलावा हम लोग प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन भी देखेंगे कि कैसे ये हर एक टेक्निक आप इजीली इंप्लीमेंट कर पाते हैं। फाइनली जब आप वेक्टर्स में इसको कन्वर्ट कर देते हैं तब नेक्स्ट स्टेप जो होता है उसको हम लोग बोलते हैं machine learning algorithms. तो आपका मेन एम क्या हुआ, यहां पे आपने टेक्स्ट को वेक्टर्स में कन्वर्ट कर दिया। अब इस वेक्टर्स को आप यूज करके कोई भी machine learning algorithms के साथ जो है सुपरवाइज्ड आप उसको सॉल्व कर सकते हैं। अब यहां पे जो भी यूज केसेस है जैसे सेंटिमेंट एनालिसिस हो गया या क्लासिफिकेशन हो गया, आप इजीली इसको सॉल्व कर सकते हैं। और ये है हमारा फिफ्थ स्टेप। तो इस स्पेसिफिक Playlist में मैं मेक श्योर कर रहा हूं कि ये सारे टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग से पकड़ के टेक्स्ट टू वेक्टर से कन्वर्शन से पकड़ के, ML algorithm से पकड़ के, ML algorithms तो मैं ऑलरेडी कंप्लीट कर चुका हूँ मेरे पूरे के पूरे ML playlist में। तो ये जो है 2 3 4, 2 3 भी कंप्लीट हो गया है मेरे Playlist में। जो हम लोग मेन फोकस करेंगे वो होगा टेक्स्ट टू वेक्टर्स, जहां पे ये सारे टेक्निक्स हम लोग डिस्कशन करेंगे और इसको प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन के साथ इंप्लीमेंट भी करेंगे। ठीक है, तो चलिए ये रहा इस वीडियो में क्या-क्या आने वाला है, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। अब आने वाले वीडियो में हम लोग बात करेंगे वन हॉट एनकोडर के बारे में, bag of words, tfidf, word to vec और एवरेज वर्ड टू वेक। इसके अलावा बाईग्राम, एनग्राम्स क्या होता है उसके बारे में भी डिस्कशन करेंगे। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। मैं मिलता हूं आपको अगले वीडियो में, जहां पे हम लोग फर्दर टेक्स्ट को कैसे वेक्टर्स में कन्वर्ट करते हैं उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। Thank you, take care, bye bye.